दूद कहा होता है गाउं में जानवर सब के पास गाउं में तो हम किसानों को कहना चाहते हैं कि दूद बेचना है तो दूद मत बेचो दूद के सामान बनाके बेचो दूद में से घी निकलता है मक्खन निकलता है दूद का दही बनता है आपको मालू में हमारे देश में एक विदेशी कंपनी है उसका नام है Nesley वो दिल्ली के आसकास के गाउं से दूद लेती है 12 रुपाई लीडर और उस दूद का दही जमाती है और उसको बेचती है 65 रुपाई किलो आजकल आपको मालू में दही के छोड़े छोड़े पैकेट आने लगे 65 रुपाई किलो का दही बेच लेती है वो कमपनी दिल्ली में दूद से दही बनाना कौन सी खास बात है बताओ जरा कौन सी मशीन लगती है इसमें ये बताओ कितनी पूजी लगती है ये बताओ एक पैसा लगाए बिना बिना कोई मशीन के हम दूद से दही बना सकते हैं अब दूद से दही वो कमपनी बना सकती है तो किसान भी बना सकते है तो हम किसानों को कहना चाते हैं दूद नहीं दही बेचो 65 रुपई किलो का विकता है दूद तो 12 रुपई किलो का है दूद नहीं घी बेचो 300 रुपई किलो विकता है